नितेश सिंह, इनका सवाल ऐसा है कि क्या धर्म के आधार पर ही इंसान का बड़े पैमाने पर शोषण हुआ है? अलग अलग ढंग का शोषण, चाहे स्त्रियों का शोषण हो, बाकी शोषण हो। सवाल आपने बहुत अच्छा किया। इतना याद रखिए कि इंसान के जीवन में जो शोषण हो रहा है, अन्याय हो रहा है, वो कोई आज नहीं हो रहा है, हजारों सालों से हो रहा है। एक कहावत है, बड़ी तो कान पीड़ी, जिसके हाथ में लठ उसी का न्याय। तो शक्तिशाली लोग हमेशा दूसरों को रौंदते आए हैं। आदिम समाज में ये नियम चलता रहा, जिसके पास शक्ति है वो दूसरे को रौंदने का काम करेगा। ढाई हजार साल पहले धर्म, जो जिनको आज हम धर्म कहते हैं, रिलीजन कहते हैं, उस ढंग के धर्म पनपने शुरू हुए। उसके पहले कल्चर्स थी, अलग अलग कल्चर्स थी। भारतीय कल्चर थी, चाइनीज कल्चर थी, इसेरियन कल्चर थी, बेबीलोनियन कल्चर थी, रोमन कल्चर थी, ग्रीक कल्चर थी। ये जो कल्चर्स होती है वो इतनी हार्ड एंड फास्ट नहीं होती है, इजीली मोल्ड होने वाली होती है, बदलते रहती है। लेकिन धर्म जिसको कहते हैं, जिसका एक धर्म संस्थापक होता है, रिलीजन एंड साइंस इस किताब में बर्ट्रांड रसेल ने बहुत अच्छे ढंग से इसकी जानकारी हम तक पहुंचाई है। वो फिलोसोफर भी थे और साइंटिस्ट भी थे। रिलीजन में एक धर्म संस्थापक होता है, उसका एक तत्व ज्ञान होता है, फिलोसॉफी होती है। ये जो फिलोसॉफी और तत्व ज्ञान है उसके साथ में कोड ऑफ कॉन्डक्ट होता है, यानी इंसान ने इंसान के साथ कैसे बर्ताव करना है, एक इंस्टीट्यूशन ने दूसरे इंस्टीट्यूशन के साथ में कैसे बर्ताव करना है, ये कोड ऑफ कॉन्डक्ट, कायदे कानून व्यवस्था हो गई। और इसको अमल में लाने वाली एक पुरोहितशाही होती है, चर्च होती है। उसको क्रिश्चियनिटी में चर्च कहा जाता है और हमारे भारत में उसको पुरोहित कहा जाता है। ये चार चीजें होनी चाहिए: धर्म संस्थापक, उसका तत्वज्ञान फिलॉसफी, उसके साथ में कोड ऑफ कॉन्डक्ट, कायदे कानून व्यवस्था, और इसको अमल में लाने वाली यंत्रणा पुरोहित चर्च, इसको धर्म कहते हैं। उस ढंग के धर्म करीबन ढाई हजार साल पहले शुरू हुआ, दुनिया में निर्माण हुए।
आज तक टिके ढाई हजार साल तक। शुरुआत के दिनों में इन धर्मों ने बहुत महत्व का रोल निभाया है। ये जो अराजक सदृश परिस्थिति थी, हमेशा एक टोली दूसरे पर आक्रमण कर रही है, एक राजा दूसरे को जीतने का प्रयास कर रहा है, उस कारण पूरी पब्लिक तहस नहस हो रही है, आम जनता बहुत त्रस्त हो रही है। इसको एक ऑर्गेनाइज करने का, डिसिप्लिन करने का काम एक जमाने में धर्म में किया है। ये धर्म का बहुत महत्व का रोल है। आगे चलकर ये जो पुरोहित थे, जब भी किसी के हाथ में पावर आती है और वो पावर जब एब्सोल्यूट आती है तो वो करप्ट होती है। धर्म के बारे में भी ये हुआ, चर्च में ये हुआ, पुरोहितों के बारे में ये हुआ। उन्होंने अपने पावर का मिसयूज किया और धर्म के नाम पर बड़े पैमाने पर शोषण शुरू हुआ। तो हमेशा पावर का उपयोग जिन लोगों के हाथ में वो कॉन्सेंट्रेट होती है, वो उसका उपयोग शोषण के लिए करते हैं। तो इसका दोष हमने धर्म पर नहीं मढ़ना चाहिए। धर्म एक अव्यक्त चीज है, वो कि जिंदा चीज नहीं है। उसको जिंदा रखने का काम इंसान करते हैं और उसको जिंदा रखने का काम करने वाले जो है, उनके हाथ में जो पावर कॉन्सेंट्रेट हो जाती है, वो लोगों में अंधविश्वास बढ़ाकर उसका शोषण करने के लिए उसका उपयोग करते हैं। ये सभी धर्मों में हुआ है, उसको कोई धर्म अपवाद नहीं है। और इसका शुद्धिकरण करने का प्रयास बार बार हुआ है। महाराष्ट्र में संत ज्ञानेश्वर, संत नामदेव से लेकर तो तुकड़ोजी महाराज और गाड़गे महाराज तक इस संत परंपरा ने ये प्रयास किए, विवेकानंद जी ने किए, कई लोगों ने किए, पूरे दुनिया में ऐसे प्रयास हुए हैं। तो ये प्रयास आज के भी ज़माने में करने की आवश्यकता है। तो इसलिए धर्मों के नाम पर शोषण हुआ, ये बात तो सही है, लेकिन एक ज़माने में उसने इंसान को ऑर्गेनाइज करने का काम और एक डिसिप्लिन करने का काम और उसका जीवन ज़्यादा शाश्वत बनाने का काम भी किया है। ये भी रोल रहा है, इसको भी हमने स्वीकारना चाहिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।